हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से Ayodhya Ram Mandir name T shirt के साथ photo editing करने वाले हैं, जो कि इस समय काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है। तो फ्रेंड, अगर आप भी कुछ इस प्रकार का photo editing करना चाहते हो, टी शर्ट में अपना नाम लिखना चाहते हो, तो इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएँ। तो फ्रेंड, फ़ोटो बनाने के लिए सबसे पहले हमें किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर गूगल को ओपन कर लिया है, देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर सर्च बॉक्स में टाइप करना है, देख सकते हो friend bing AI image generator, इसी को आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। तो जैसे आप टाइप करके सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। अब फ्रेंड, यहाँ पर जो फर्स्ट वाला वेबसाइट दिख रहा है, इसी को आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। तो जैसे आप ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम इस वेबसाइट को विजिट कर रहे हो तो यहाँ पर आपको लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको ज्वाइन एंड क्रिएट दिखाएगा, तो आपको ज्वाइन अपने ईमेल आईडी से अकाउंट बना लेना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में एक बॉक्स दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आपको जो लिखोगे वही आपका यहाँ पर इमेज क्रिएट कर देगा। तो उसके लिए मैंने एक प्रॉम्प्ट बनाकर रखा है, तो इसी को मैं यहाँ पर पेस्ट कर दे रहा हूँ। इसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसे आप कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो। अब यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया है। अब यहाँ पर जो यहाँ पर ऊपर के साइड में तीन लाइन में देख रहे हो आप फ्रेंड, राम लिखा है, यहाँ पर आप अपना नेम भी लिख सकते हो। तो जैसे मैंने यहाँ पर कुछ दूसरा लिख देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर आनंद लिख दिया, देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आप अपना नाम टाइप कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड में क्या करना है, क्रिएट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारा क्रिएटिंग होना स्टार्ट हो चुका है। तो जब तक हम वेट करते हैं, तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से चार इमेजेस आ गए हैं। अब इसमें जो आपको पसंद है उस पर आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। तो जैसे आप टाइप करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड हमारा कुछ इस प्रकार का फोटो यहाँ पर बनकर आ चुका है। अब इसे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आपको यहाँ पर नीचे के साइड में देख सकते हो फ्रेंड थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका डाउनलोड फोटो हो जाएगा।